इसका मतलब किया है इसका है इसका मतलब किया है जब दो एक्स्प्रेशन को आप इक्वेशन रखते हैं तो आप उसको क्या बहुत है एक्वेशन ओके आज हम सोल करेंगे आपके आपकी linear equation in one variable इसका मतलब किया עzeniear equation in one variableríe a विगेशन पावर इसका मतलब किया होता है linear equation in one variable है equation which contain only one variable and highest power is one जिसमें से फीक variable हो जैसे आपने equation है यहाँ पर फीक variable है X तो यह कि हाँखे आपकी linear equation in one variable highest power कि आप 1 ओकिए तो अब हमारा िया हो X की value solve करने का मत इसले में हम ठाख की value find out कलने है… X की value find out करने है, X की यहां पर क्या होगा ? X को आप इसके solution भी होल सकते हैं ask को आप इसके root भी होल सकते हैं तो हमें find out करना एक्स पर X दे क्लिब हैं क्या करना होगा ? कि आपकी दो साथ देखी, लेट रेटीजेट और राइटेट जाएगा। जहां पर भी आपका एक्स दिवैलियम नहीं करना है। एक्स के साथ आपका कोई भी नंबर नहीं होने है। जिस्ताब एक्स के साथ जितने भी नंबर होगी उनको क्या करना है। terminate करना है, यानि कि इसको खतम करना है, चाहे आप add करके करें, multiply करें, divide करें, तो आपको करना है, जैसे आपको left right side में देखना है, और उसके हिसाब से आपको operation में आपे लगाना है, जैसे 2x plus 4 is equal to 8, अब उन देखे लिए 4 है, सबसे पहले minus और plus को खतम करें, ठीक है, terminate करें minus plus the number, तो plus 4 है, तो अब अगर हमी आपर minus 4 करते हैं, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, इस 4 आपका terminate हो जाएगा, तो यहाँ पर 2x plus 4 is equal to 4, तो subtract 4 from inside, 2x plus 4 minus 4, 8 minus 4, 4 से 4 cancel हो जाएगा, से 4 से 4 cancel, तो यहाँ पर बिचे कर, 2x is equal to 4, अब यहाँ कर गया है, 2, 2 क्या multiple है, जब multiply ल तो आप 2 से divide करेंगे, तभी 2 आपका terminate हो आप, तो 2 से क्या हो जाएगे, divide, divide this side by 2, 2x by 2, 4 by 2, दोनों साइड को ही करेंगे, जो अपरेशन आप लगाएगे, दोनों साइड में लगाएगा, the left or right side, तो 2x by 2, 2 से 2 cancel हो जाएगा, 4 by 2, 2 हो आजए, x is equal to 2, आप हमें करना है, आपका अंसर को check, कि जो आपका अंसर xt value है, यहाँ पर, आपकी आई है, जो x की value हमने find out किये, वो आपका अंसर क्रेक्ट है, या wrong, ठीक है, चेकर ने के लिए क्या करेंगे, आपकी equation, given equation 2x plus 4 is equal to 8, हमें put करना है value, xt value को put करना है, सचिट करना है, ठीक है, जो हम इससे पहल आपका अंसर करना है, पुट करना है, given equation, तो put x is equal to 2 in given equation, x आपका अंसर को, x की जो हम इससे पहले है, यहाँ प्लस 4 is equal to 8, 4 plus 4 is equal to 8, 8 is equal to 8, जब यह दो राइट साइ, राइट साइट और राइट साइट के ला आजाएगे, इसका अंसर का अंसर करेक्ट, तो x is equal to 8, is the right answer, and the second question is, 3x plus 6 is equal to 15, 3x plus 6 is equal to 15, अब देखें यहाँ पर x, पहले क्या 6, 6 को आप क्या करें, तो करने के लिए क्या करेंगे, minus करेंगे, तो subtract 6 from each side, हम नहीं subtract कर गए, क्या subtract है, 6, 6 यहाँ से cancel है, ठीके, 15 minus 6 क्या एगा, नहीं, आपको जो प्रिश्या है, इसको देखेंगा, नह यहाँ देखेंगे, अगर यहाँ से 6 ए तो आप यहां 6 minus करेंग्य, ठीके, plus का 6 है तो minus का 6 करेंगे, minus का 6 है तो plus का 6 करेंगे, इसको एपोजिन ही आपने side, ठीके, अगर यहाँ multiply है तो आपको divide करेंगे, अगर divide है तो И.ँसका जो आपके left side में, left hand side में, उसका opposite ही आपको क 3x plus 6 minus 6 is equal to 15 minus 6, 3x is equal to 9, अब तेके आपने 3 क्या multiple है, मैंने का था इसके opposite करना आपने, अब क्या करेंगे, डिवाइट करेंगे, डिवाइट करेंगे, डिवाइट इसाइज बाइ 3, 3x by 3 is equal to 9 by 3, यह 3 से 3 cancer हो जाएगे हैं, तो क्या बचेगा क्ना, x is equal to 3, यही इसका क्या अब बाचा क्या बूफ भी बोचेगे, तो उसके बाद पहरा है, चेक, 3x plus 6 is equal to 15 is the given equation, put the value of x is equal to 3 in the given equation, जहाँ जापा आपका x होगा, वहाँ पे आपको क्या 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 लिए, value put करने हैं कि इसकी x कि लएगे, 3 into 3 plus 6 is equal to 15, 9 plus 6 is equal to 15, यह आपको as it is, आपको solve करेंगे, इसे 3 is the right hand side, because left hand side is equal to right hand side, next question is third fourth, आपको बेल्कुल as it is है, आपको एको फिलसे ट्राइट करना सको, टाइक, आप देखे, 5th question, 5th question तो यहाँ पे चार अपिलके, एक्पा प्या करेंगे, इसका पोजेट क्या होगा, प्लस, तो हम क्या करेंगे, दूर्लों सेट क्या करेंगे, प प्लस 5, 5 से 5 cancel होजेगा, एक प्लस एक पारस तो ही cancel होजेगा आपका, तो x by 5 is equal to 6, अभी x by 5, तो 5 क्या है, divide हो, आपको करना क्या है, इसके posit, multiply, multiply both side by 5, तो x by 5 into 5 is equal to 6 into 5, 5 से 5 cancel है, आपको x is equal to 30, okay, x equal to 30, check करेंगे, अभी है, हमसे correct है या नहीं, तो होग है, correct है, तो check x by 5 minus 5, given equation is equal to 1, put x is equal to 30 in given equation, x को इसके पे आपको क्या करें, 30 को place करें, 30 by 5 minus 5 is equal to 1, 5, 6 is equal to 30, 6 minus 5, यहाँ पर 1, 1 into 1, 1 equal to 1, okay, तो right, left hand side is equal to right hand side, so x is equal to 30, is the right hand side, 8th question is, 2x by 3 minus 6 is equal to 4, add 6, यहाँ पर minus है, तो हम क्या करेंगे, add करेंगे, add 6 to both side, 2x by 3 minus 6 plus 6 is equal to 4 plus 6, 6 से 6 cancel है, यहाँ पर 2x by 3 is equal to 10, 3 यहाँ पर क्या है, divide, यहाँ अब क्या करेंगे, multiply, multiply, multiply both side by 3, 3 से multiply करेंगे, 3 cancel हो जाएगा, यहाँ से, यहाँ से multiply करेंगे, 10 into 3, 30 यहाँ यहाँ 10 into 3, 2x is equal to 30, अब देखें, divide आपको क्या है, 2 है, multiply, तो अब क्या करेंगे, divide, 2x divided by 2, is equal to 30 by 2, the 2 second time, यहाँ अब क्या है, यहाँ पर, x is equal to 15, यहाँ पर 2x by 3, minus 6 is equal to 4, put the x is equal to minus 3 in the given equation, Okay, so minus 3 means 15 Okay, 15 X is equal to 15 in the given equation 2 into 15 by 3 Minus 6 is equal to 4 15 into 30 30 by 3 Minus 6 is equal to 4 30 by 3 is 10 10 minus 6 is equal to 4 4 by 4 is equal to 4 X is equal to 15 is the right answer Okay, जो हमारा last part Last part में हमने क्या किया है चेक करना था दुबारा देखिए यहां से हमने क्या किया है X की value यहां से देखिए यहां आपको multiply 2X by 3 3 divided में आपको अपने क्या किया multiply कर दिया ठीक है जो यहां पर होगा उसका आपको opposite ही करना है यहां पर 3 divided में तो सबसे पहले 3 को यहां से क्या करोंगे तो 3 से दी क्या करेंगे multiply किया multiply किया 2X is equal to 30 अब यहां पर 2 multiple में इसका opposite क्या तहीं दिवाइड करना तो इसको 2 से क्या करेंगे 2 से दिवाइड किया तो X is equal to 15 अब इसको क्या करेंगे चेक किया चेक करने का हम चाब है जहां पर X होगा बहीं पर आपको 15 value put out 2X by 3 minus 6 is equal to 4 X जब बीटा है करेंगे 15 निए 2 into 15 by 3 minus 6 is equal to 4 30 by 3 आजाए minus 6 यह तो पहाँ पहाँ जाए आपको सब कोंसे तो आज़े left hand side 30 by 3 minus 6 10 by 6 4 4 equal to 4 X is equal to 15 is the right answer तो आपको करना है तो है 10.5 10.5 is 1 to 9 question जो लाट पार्ट है you will try yourself तो 1 to 9 question write down on the fair number Okay, thank you Have a nice day student Bye